तो मेरा नाम सक्षम डोबरियाल है और ये Nrx knowledge channel है जहां पर हम बातें करते हैं ड्रग्स के बारे में। और जो मैं ड्रग आपको आज बताने जा रहा हूं उस ड्रग का नाम है smack. ये आपने सुना होगा, ये बहुत कॉमन ड्रग है smack, और बहुत सारे लोग इसे अफीम आ, आ, क्या बोलते हैं, अफीम और गांजा एक जैसा ही समझते हैं। ये कुछ आपने ड्रग सुने होंगे जिसको कैनबिस प्लांट से रहते हैं। लोग ओपियम और कैनबिस को दोनों को मिक्स कर देते हैं, पर असलियत में ये दोनों ड्रग बहुत ही अलग होते हैं। तो आज मैं एक ड्रग लाया हूं जिसका नाम है smack, आपने सुना ही होगा, उसके बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और बताता हूं smack होता क्या है। दोस्तों, जो smack नाम का ये ड्रग रहता है ये असलियत में एक तरह से हेरोइन यानी कि अफीम से निकले हुए पदार्थ ही रहता है। अफीम से निकला हुआ पदार्थ का यह मतलब है कि अफीम में कुछ नेचुरल केमिकल निकलते हैं जिनका नाम है मॉर्फिन और कोडीन। मॉर्फिन में जब एसिटिक एनहाइड्राइड नाम का एक केमिकल यानी एक रसायन डाला जाता है तब उससे एक सेमी सिंथेटिक ड्रग बनता है जिसे डाइएसिटाइल मॉर्फिन कहा जाता है और उसको दूसरे नाम से प्रचलित वो हेरोइन से जिसका आप, जिसका नशा करा जाता है। smack भी वही ड्रग है, जब हेरोइन का कुछ रेजिडुअल बचा कुचा प्रोडक्ट बच जाता है बीस परसेंट के अनुसार तो उसे smack कहा जाता है। smack में पूरी तरीके से बीस परसेंट हेरोइन नहीं होती है, उसमें मिलाया जाता है ब्लैक टार, तभी ये कुछ नाम से हॉर्स जंक और इन सब के नाम से जाना जाता है। यानी कि तारकोल को मिलाया जाता है आपकी हेरोइन में, बीस परसेंट हेरोइन में, और इसमें और भी ज्यादा केमिकल्स का इस्तेमाल करा जाता है जो कि सिंपली पाउडर ये सब चीजें रहती हैं, और काल तारकोल का इस्तेमाल करा जाता है और स्ट्राइकनिन नाम के केमिकल का इस्तेमाल करा जाता है। ये जो केमिकल है इसके अंदर जानबूझ के मिक्स करे जाते हैं ताकि ये जो अफीम है यानी कि हेरोइन है इसमें मिलावट बनाई जाए और जो यूजर है उसमें मिलावटी वाले केमिकल्स का इस्तेमाल करा जाए और हेरोइन का कम से कम इस्तेमाल करा जाए। ड्रग जो स्मगलर्स होते हैं, जो पेडलर्स होते हैं, वो कोशिश करते हैं कि हेरोइन जो रहे इसमें कम से कम रहे और वो ज्यादातर मिक्स करते हैं इसमें मिलावटी चीज जिसमें यानी कि तारकोल, स्ट्राइकनिन केमिकल, मैं आपको बताऊंगा स्ट्राइकनिन क्या केमिकल होता है, और कुछ चॉक पाउडर और जिंक ऑक्साइड ऐसे रहता है। अब बात करते हैं स्ट्राइकनिन इसमें क्या केमिकल है जिसके बारे में मैं आपको अभी बता रहा था। स्ट्राइकनिन एक ऐसा केमिकल है जो कि लेबोरेटरी में इस्तेमाल होता है। ये भी एक क्या बोलते हैं प्लांट, एक पौधे से निकलता है जिसको स्ट्राइकनिस नक्स वोमिका कहा जाता है। स्ट्राइकनिन केमिकल जब इंसान, अगर हम किसी में इस्तेमाल करें, अगर हम इसमें लेबोरेटरीज में देखें कि हम इसका कोई सेवन करता है तो उससे उसको कन्वर्जन होता है। कन्वर्जन यानी आप ये समझ लीजिए कि उसकी मिर्गी जैसे उसको मिर्गी चढ़ने शुरू हो जाती है। मिर्गी में इसको रैट्स पे, छोटे छोटे जो आपके चूहे रहते हैं उस पर इस्तेमाल करा जाता है टेस्टिंग के लिए क्लिनिकल ट्रायल्स पे। लेकिन स्ट्राइकनिन का इस्तेमाल आजकल के वक्त में कीटनाशक के तौर पर करा जा रहा है। और जो smack पदार्थ रहता है, जो smack drug रहता है, उसमें स्ट्राइकनिन बहुत ज्यादा मिलावट में मिलाया जाता है और ड्रग यूजर्स को जो भी ड्रग्स इसका सेवन करते हैं उन्हें बात बिल्कुल पता नहीं होती है और इस मिलावट के कारण क्या रहता है, उनके मानसिक संतुलन पर दबाव पड़ता है। चलिए हम कुछ बात करते हैं smack drug जो है, smack drug के गलत सेवन से, अगर सेवन करने से क्या-क्या गलत चीजें होती हैं और क्या वो पेशेंट रहता है जो इसका इस्तेमाल करता है। देखिए, smack drug को अगर हम बोलें कि smack drug का जो सेवन करते हैं लोग, वो mostly chasing the dragon method से करते हैं। smack drug जो रहता है वो क्या करते हैं कि अपनी एल्यूमिनियम फॉइल पे अपनी जो टैबलेट रहती है उसको पिघल के जब उसका उसका लिक्विड फॉर्म बनता है तो उसको धुआं सूंघने की कोशिश करते हैं।
इसको दूसरे मेथड में, साइंटिफिक मेथड में चेजिंग द ड्रैगन मेथड क्या कहा जाता है ऐसे मेथड को, और कुछ लोग इसको स्मोक करके भी करते हैं, मतलब धूम्रपान के थ्रू करते हैं। लेकिन चेजिंग द ड्रैगन मेथड यानी कि एल्यूमिनियम फॉइल पे इसका लिक्विड का धुआं सूंघते हैं, ये बहुत कॉमन मेथड रहता है smack यूजर्स पे जो भी इसका इस्तेमाल करते हैं। और smack एक तरह से हीरोइन का बचा कुचा प्रोडक्ट ही है जो कि 20% होता है, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा अडल्ट्रेशन की चीज मिलाई जाती है, यानी कि मिलावट चीज का सबसे ज्यादा उपयोग करा जाता है। पूरा ड्रग भी आजकल ये मार्केट में नहीं मिलता है और बहुत लो कॉस्ट पे चीज चीपली अवेलेबल होता है, ठीक है। अब इसके सेवन के बारे में हम ये बताते हैं कि इसका जो सेवन करते हैं लोग, उनको क्या होता है। जो लोग smack का सेवन करते हैं उनका ब्रेन डैमेज कंप्लीटली होना शुरू होता है धीरे धीरे करके। कुछ पेशेंट में ज्यादा smack जो ड्रग एडिक्ट्स, मतलब smack के जो एडिक्ट्स रहे हैं, उनका कंप्लीटली ब्रेन डैमेज हुआ है। ऐसे पेशेंट को बहुत ज्यादा हेल्यूसिनेशन, पैरानोया, ऐसे कि मतलब कि ऐसा कि आभास होना कि जो चीज है नहीं उस चीज का आभास करना, मानो कि आवाज आना या फिर भूत दिखाई देना या फिर ऐसी ऐसी चीजें, आ, सपने गलत आना, मेमोरी लॉस, ऐसी ऐसी चीजें होती हैं। smack एडिक्ट्स यानी कि जो भी ये इसका ड्रग का सेवन करते हैं लोग, ऐसे लोगों का मानसिक संतुलन खराब हो जाता है। ऐसे लोग डिसओरिएंटेटेड रहते हैं, मतलब आप कह सकें कि उन्हें बाहरी जो भी इन्वायरमेंट है, बाहरी जो समाज है, उससे वो दूर हो जाते हैं। उन्हें इन चीज़ों का दिक्कत का सामना पड़ता, करना पड़ता है। और क्या रहता है, कहीं ना कहीं उनकी जो बॉडी है बहुत स्लोली रिएक्ट करती है चीज़ों से, और एक तरह से इंसान बहुत ज़्यादा जब भी इसका कोई नशा करता है तो एक जगह से उसमें ड्राउजीनेस मतलब सुस्ती रहती है और वो इंसान धीरे धीरे करके उसका क्या रहता है, बॉडी खराब होना शुरू हो जाती है। smack जो ड्रग है उसको हानिकारक बनाने वाली इसकी जो हाँ चीज़ें हैं वो ये है कि इसमें बहुत ज़्यादा मिलावट का इस्तेमाल करा जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि स्ट्राइकनिन नाम का जो केमिकल है जो कीटनाशक के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है वो इसको मिलावट में डाला जा रहा है और ड्रग यूजर्स को ये बात ना पता होकर भी उसका सेवन करते हैं जो आ, सेवन कर रहे हैं, और इस कारण बहुत ज़्यादा इसकी टॉक्सिसिटी से भी ब्रेन डैमेज कंप्लीटली हो जाता है। पेशेंट अपनी मेमोरी लॉस भी कर सकता है लाइफ लॉन्ग के लिए भी, और कभी उसको शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस भी हो सकता है। smack एडिक्ट्स जो रहते हैं, ये जितने भी रहते हैं, इनको भूत दिखाई देना, ये मेमोरी लॉस, हेल्यूसिनेशन, ये सब चीज़ें भी रहती हैं। साथ ही साथ जब इन्हें ये ड्रग नहीं मिलता है, जिसे विड्रॉल कहा जाता है, कि जब इस ड्रग की आप कह सकते हैं कि इन पे इनको नहीं मिलता है ड्रग, तो इनको क्या बोलते हैं, बहुत ज़्यादा कभी ठंड लगना, कभी गर्मी लगना, पेट खराब होना, नाक बहना, ऐसे ऐसे चीज़ें होने लग जाती हैं, जो कि आम वातावरण, जैसे मान लीजिए गर्मी है और उस टाइम पे भी ठंड लग रही है, ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं, मतलब वातावरण से उल्टी चीज़ें भी ऐसी चीज़ें होने लग जाती हैं। smack drug बहुत ज़्यादा उपलब्ध है मार्केट्स में, मतलब ड्रग इलीगल मार्केट्स में, क्योंकि ये इलीगल ड्रग है, बहुत सारे इसको बेचते हैं। और ये ड्रग के बारे में पूरी जानकारी ना होने के कारण बहुत सारे यूथ और बहुत सारे जवान लोग या बहुत सारे और भी लोग इसका सेवन कर रहे हैं। खासकर ये बहुत ज़्यादा टीनेज लोगों में फेमस रहता है, जो कि अभी किशोर अवस्था से गुजर रहे हैं। और बहुत यंग पीपल्स में भी देखा गया है, पर पूरी जानकारी ना होने के कारण इस चीज़ का सेवन करने से वो बहुत ज़्यादा क्या हो रहा है, उन पर एक लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम उनको हो रही है, उनका ब्रेन डैमेज हो रहा है, ये सब हो रहा है। और ये ड्रग बहुत ही चीपली अवेलेबल भी हो जाता है। इस ड्रग की खास बात यह है कि जितना चीप ये होता है उतना ज़्यादा ये मिलावटी होगा और जितना ज़्यादा प्योर रहेगा उतना ज़्यादा महंगा होगा। ये बिल्कुल आम बात है कि अगर आप मान लीजिए अगर आप प्योर शहद लाते हैं बिल्कुल ही पहाड़ों से, तो वो शहद कितना महंगा होगा और जो आम दुकानदारों पे मिलावटी मिल रहा है वो कितना सस्ता होगा। मिलावट हर जगह है आजकल के वक्त में और लोग जो ड्रग्स का इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें मिलावट तो बिल्कुल है ही। और सबसे ज़्यादा ये ड्रग यूथ में फेमस है, जैसे मैंने आपको बताया। smack drug की अगर बात करें, smack drug अगर हम बोलें तो बिल्कुल ही एक रेजिडुअल प्रोडक्ट है। और smack drug के smack drug का जो अलग अलग नाम है वो उसके जंक, तारकोल, क्योंकि इन सब के मिक्सचर रहते हैं और कुछ लोग इन्हें brown sugar का भी कहते हैं, brown sugar भी इसको दूसरे नाम से जाना जाता है। तो अब बात बताते हैं कि smack drug का ये जितनी भी चीज़ें रहती हैं इसका ट्रीटमेंट क्या रहेगा। देखिए smack drug की जो पूरी थेरेपी चलती है वो ओपियोइड विड्रॉ डिपेंडेंट जो थेरेपी रहती है, जो भी इनको ओपियोइड, क्योंकि ये हेरोइन जो रहता है ओपियम में आता है, तो इसी थेरेपी के अंदर चलती है। इसमें बहुत सारी ऐसी दवाइयों को दिया जाता है पेशेंट को जो कि ओपियम एडिक्ट्स, जो यानी कि जो opioids एडिक्ट्स होते हैं उनको छुड़वाया जाए। ऑक्सीकोडोन, बहुत सारे ऐसे ड्रग्स हैं जिनसे हम ऐसे आ, क्या बोलते हैं smack या हेरोइन इन सबसे कराया जाता है और ये थेरेपीज काम कर जाती हैं अगर पेशेंट ढंग से आ, क्या बोलते हैं कोऑपरेट करे और उसे हो जाए तो ये छूट भी सकती है। लेकिन मैं ये बात कहूँगा कि जो हेरोइन या ओपियोइड ड्रग्स होते हैं ये मोस्टली जब आगे आगे इनको केमिकल सिंथेसाइज करा जा रहा है तो मोस्टली सिंथेटिक और सेमी सिंथेटिक बहुत ही जानलेवा होते हैं। ऐसे केमिकल ड्रग्स को इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ये आपको लाइफ लॉन्ग थ्रेटनिंग चीज़ें भी दे सकते हैं, आपका परमानेंट ब्रेन डैमेज भी कर सकते हैं। तो ऐसी गलत चीज़ों का सेवन ना करें और ये पूरी तरीके से इलीगल है। अगर आप इसका कंजप्शन करते हो या फिर आप इसको आपके पास हो तो आप बिल्कुल पकड़े जाएंगे। आप under the narcotic psychotropic act 1985 के अंतर्गत आपको जेल भी हो सकती है, छः महीना एक साल, और ऊपर से दस हज़ार बीस हज़ार का आपको फाइन भी हो सकता है। धीरे धीरे जितनी आपकी क्वांटिटी रहेगी उतना आपको ऐसे आगे आगे आपका फाइन बढ़ता रहेगा। तो मेरी बस यही बात थी, मैंने आज जो आपको बताया कि smack होता क्या है और smack जैसी चीज़ों से जितना हो सके दूर रहा जाए, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक चीज़ें हैं। और बस यही मेरी जानकारी थी और मैंने आपको शेयर की कि smack drug होता क्या है। अगली वीडियो में मैं कोई अलग ड्रग के बारे में बताऊंगा। टिल then मेरा नाम है सक्षम डोबरियाल, ये है Nrx knowledge channel.